Total cases, new cases, total death, new death, total recover, active cases, serious, critical और total cases. Hello friends, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे YouTube channel Sidana Tech में। तो फ्रेंड्स, आप सब तो जानते ही हैं कि coronavirus पूरे वर्ल्ड में इस तरह फैल चुका है कि टॉप की जो कंट्रीज़ है, चाहे वो अमेरिका हो, इटली हो, जर्मनी, स्पेन, फ्रांस, सब इनसे इन्फेक्टेड हैं और सभी लाचार हैं। तो जैसे कि आप सभी न्यूज़ में तो सुनते ही हैं इसके बारे में, और न्यूज़ में वैसे तो सारा कुछ बता रखा होता है, सब बता रहे हैं। अभी तो लॉकडाउन भी है पूरे जो इंडिया में, तो लॉकडाउन कर ही दिया है सभी राज्यों में, बाकी बाहर भी लॉकडाउन कर दिया है। तो आज की इस वीडियो को बनाने का पर्पज़ ये है कि मुझे काफ़ी डीएम आए थे मेरे फ्रेंड्स के, तो उन्होंने बोला था कि जो न्यूज़ में लाइव जो अपडेट दिखाते हैं, आंकड़े दिखाते हैं इन्फेक्टेड लोगों के कंट्री वाइज और इंडिया वाइज, तो वो कहाँ से लेते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं यही बताऊंगा आपको कि जो टोटल आंकड़े होते हैं, एक्यूरेट लाइव अपडेट, वो कहाँ से लिए जाते हैं और कैसे आप चेक कर सकते हैं। तो ज़्यादा समय लेते हुए वीडियो को फटाफट शुरू करते हैं और आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में इस बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे दो वेबसाइट है जिनका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, और इनमें से जो पहली वेबसाइट है उस वेबसाइट से आप coronavirus की लाइव अपडेट कंट्री वाइज हर कंट्री के, और जो दूसरी वेबसाइट है उससे आप इंडिया वाइज चेक कर सकते हैं। पहले मैं कंट्री वाइज आपको चेक करके बता देता हूँ। जैसे ही आप वेबसाइट को एंटर करेंगे अपने किसी भी ब्राउज़र में, तो यहाँ पे इस वेबसाइट का नाम है worldometer.info, ठीक है। तो इस वेबसाइट को जैसे ही आप ओपन करेंगे आपके सामने दो ऑप्शन आ जाएंगे, coronavirus और पॉपुलेशन, ठीक है। तो इसमें आप यहाँ पे देख लीजिएगा, जो यहाँ पे पॉपुलेशन सिलेक्टेड है, तो यहाँ पे पॉपुलेशन का जो लाइव अपडेट यहाँ पे आ रहा है, जैसे कि करंट वर्ल्ड पॉपुलेशन, बर्थ कितने हुए हैं इस ईयर, टुडे कितने हुए हैं, डेथ कितनी हुई है, और ये सारा कुछ आ रहा है और ये आप खुद चेक कर सकते हैं। और मैं इस जो वीडियो है इसमें आपको coronavirus के बारे में बताऊंगा, ज़्यादा वीडियो नहीं लंबा करूंगा मैं। तो ये आप खुद चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं ईमेल कितनी हुई है, मनी कितनी स्पेंड हुई है, सोशल मीडिया, एनवायरनमेंट, टोटली यहाँ पे सारा कुछ दिया हुआ है।
तो यहाँ पे अगर अपने coronavirus update यहाँ पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं COVID-19 coronavirus pandemic, और यहाँ पे लास्ट अपडेट लिखा हुआ है 23 मार्च 2020 7:49 पे अपलोड हुई है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे ये लिखा हुआ है coronavirus cases, यहाँ पे टोटल केसेस लिखे हुए हैं, डेथ लिखी हुई है, रिकवर कितने हुए हैं, एक्टिव केसेस कितने हैं टोटल, और यहाँ पे मिड कंडीशन में कितने हैं, सीरियस कितने हैं, जो केस क्लोज हो चुके हैं जिसमें कि इतने जो बंदे हैं वो इतने रिकवर हो चुके हैं और इतने की डेथ हो चुकी है। इन टोटल दोनों को मिला के यहाँ पे ये बता रहे हैं टोटल कितने क्लोज हो चुके हैं, ठीक है। उसके बाद ये ग्राफ दिखा रखे हैं टोटल केसेस के और टोटल डेथ के, यहाँ पे दिखा रखा है ये डेट वाइज कितने, आप ग्राफ को यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि डेट वाइज कितनी डेथ हुई है, ठीक है, डेथ का ग्राफ है। और उसके बाद यहाँ पे अगर आप नीचे आते हैं तो यहाँ पे ये ऑप्शन आपको ऊपर भी मिल जाएगा, यहाँ पे व्यू बाय कंट्री, और नीचे आप आते हैं तो यहाँ पे आपको सारे ना जो कॉलम है वो मिल जाएंगे, टेबल मिल जाएगी इसमें कि country, total cases, new cases, total death, new death, total recover, active cases, serious, critical और टोटल केसेस। तो इसमें यहाँ पे टॉप पे जैसे सभी को पता है चाइना और इटली है, और यहाँ पे देखिएगा टोटल केसेस दिखा रहा है। यहाँ पे न्यू केसेस जो ऐड होते हैं अपडेट के साथ वो यहाँ पे शो होते हैं। उसके बाद टोटल डेथ शो होती है, न्यू जो डेथ होती है जो करंट अपडेट के साथ वो शो होती है, टोटल रिकवर कितने हो चुके हैं, एक्टिव के केस कितने हैं, और यहाँ पे टोटल जितनी भी कंट्रीज़ हैं जो जितनी भी लगभग वैसे तो पूरा वर्ल्ड ही इन्फेक्टेड है, इससे आप टोटल यहाँ पे कंट्री देख सकते हैं। और यहाँ पे इंडिया भी इसमें आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे अभी देख सकते हैं, यहाँ पे पाकिस्तान में अभी 803 केसेस हैं और इंडिया में यहाँ पे अभी 425 केसेस हो चुके हैं और प्लस 29 यानी कि 29 केसेस जो है न्यू हैं, 8 की डेथ हो चुकी है। ये करंट अपडेट है, ठीक है। यहाँ पे पूरे वर्ल्ड के यहाँ पे आप देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं, अपने आप ही मोबाइल में चेक कर सकते हैं। मोबाइल में भी बड़ी इजीली ओपन हो जाती है ये वेबसाइट। तो यहाँ पे टोटल जितनी भी कंट्रीज है सभी कंट्रीज़ के दे रखे हैं, ठीक है। तो ये तो रही वर्ल्ड वाइज बात। और अब बात करते हैं इंडिया की। तो उसके लिए एक वेबसाइट और है, उसको अगर आप इस वेबसाइट का लिंक डालेंगे तो यहाँ पे जो इंडिया वाले आंकड़े उठाते हैं वो यहाँ से आंकड़े लेते हैं। यहाँ से देख सकते हैं mygovernment.mygov.in/covid-19, ठीक है, COVID-19। तो यहाँ पे देखिएगा टोटल कितने पैसेंजर की स्क्रीनिंग हो चुकी है एयरपोर्ट पे, टोटल कितने कंफर्म केस हैं और कितने यहाँ पे जो है डिस्चार्ज हो चुके हैं और टोटल कितनी डेथ हो चुकी है। यहाँ पे भी जो अपडेट होती है वो कुछ टाइम इनका रखा हुआ है, लाइव अपडेट जो होते हैं। लेकिन इस जो वेबसाइट है इसमें आपको टोटली लाइव अपडेट मिलती है, टोटली लाइव। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते थे इंडिया में 400 कुछ बता रहे थे और यहाँ पे अभी 415 बता रहे हैं और इसमें बता रहे थे 425 और डेथ 8 की बता रहे थे, एक न्यू, क्योंकि पहले 7 थी, यहाँ पे जो अपलोड हुआ है पहले 7 थी। तो इस तरह आप अपने फ़ोन पे दोनों वेबसाइट ओपन करके चेक कर सकते हैं। और फ्रेंड्स आप भी अपना ध्यान रखें, इस बात को लाइटली ना लें बिल्कुल भी। जैसा कि सभी सरकार अगर इतना कदम इतने उठा रही है, सभी कुछ सरकार को इससे कितना ज़्यादा नुकसान हो रहा है, सारा नुकसान सरकार को ही हो रहा है, हमें तो कोई नुकसान नहीं है ना। बट सरकार अगर इतना कर रही है तो उसके पीछे कुछ रीज़न ही है। आप इसे मजाक में ना लें, बिल्कुल सीरियस रहें और अपना ध्यान रखें। जब तक लॉकडाउन है बिल्कुल घर पे रहें। तो आज के वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई ट्रिक एंड टिप्स के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।